नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं SSC CHSL का जो आज आपकी 15 अक्टूबर को फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हुआ है। तो यहाँ पर टोटल 25 में से 17 जीके के सवाल हूबहू मिल चुके हैं, वो अपन एक्स्ट्रा फैक्ट सहित देखने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। और बहुत से स्टूडेंट का कहना है कि आपके जो सवाल हैं वीडियो डिले आता है, तो इसका कारण है जैसे ही आपका एग्जाम अभी 11 बजे खत्म हुआ है तो मेरे पास 12 बजे के आसपास सवाल व्हाट्सएप पे आने स्टार्ट होते हैं, क्योंकि उस समय कैंडिडेट छूटते हैं, फिर वो कहीं ऑटो वगैरह से जाते हैं तो समय लग जाता है और फिर एक्स्ट्रा फैक्ट बनाना टाइप करने में टाइम लगता है, इसलिए थोड़ा सा वीडियो डिले आता है। लेकिन जो भी आपको सवाल मिलेंगे वो हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक मिलेंगी। और बाकी इसकी पीडीएफ फाइल आपको ऑल शिफ्ट की जो वीडियो आएगा उसके बाद मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। और इसके अतिरिक्त फर्स्ट शिफ्ट के जो भी सवाल है आप कमेंट करके जरूर बताइए कौन से सवाल पूछे गए, वो मैं ऑल शिफ्ट के वीडियो में शामिल कर दूंगा। स्पेशल thank जिन्होंने व्हाट्सएप किए हैं प्रथम पारी के सवाल, उसमें संदीप हैं, राहुल रोशन, रवि दुबे और रॉकी कुमार हैं। आप भी अपने सवाल व्हाट्सएप कर सकते हो जैसे ही आपका एग्जाम होता है, आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए पहला सवाल देखिए, सरोजनी नायडू किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्ष थी? प्रत्येक शिफ्ट में जो कांग्रेस के अधिवेशन हुए हैं एक सवाल जरूर हंड्रेड परसेंट पूछा जा रहा है, तो ये आप कवर करके चाहिए जो भी कांग्रेस अधिवेशन है उनके अध्यक्ष कौन है, कब हुए हैं। तो जो सरोजनी नायडू अध्यक्ष थी वो 1925 में जो कांग्रेस का इकतालीसवां अधिवेशन हुआ था कानपुर में ये हुआ था, उसी अधिवेशन की ये अध्यक्ष थी। अन्य कुछ इंपॉर्टेंट नाम बता देता हूँ जो कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष थे, आने वाले शिफ्ट में सवाल आ सकता है और आ भी रहा, जो भी मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहा हूँ वहाँ से प्रत्येक सेट में एक दो सवाल मिल रहा है। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं, ये दो कांग्रेस अधिवेशन है जो 1923 का एक विशेष अधिवेशन हुआ था दिल्ली में, उनके अध्यक्ष थे, और 1940 के रामगढ़ अधिवेशन के अध्यक्ष थे अब्दुल कलाम आज़ाद। महात्मा गांधी जी की बात करें तो ये 1924 में जो बेलगांव में चालीसवां कांग्रेस अधिवेशन हुआ था उनके अध्यक्ष थे महात्मा गांधी। जवाहरलाल नेहरू चार कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष रह चुके हैं, 1928 जो कोलकाता में हुआ था, उन्नीस सौ उनतीस लाहौर वाला, 1936 लखनऊ में, उन्नीस सौ सैंतीस फैजपुर, इन चारों के अध्यक्ष रह चुके हैं जवाहरलाल नेहरू। सुभाष चंद्र बोस की बात करूं तो ये दो अधिवेशन 1938 जो हरिपुरा में हुआ था और उन्नीस सौ उनतालीस त्रिपुरी का अधिवेशन में अध्यक्ष रह चुके हैं। एनी बेसेंट है 1917 कोलकाता अधिवेशन के अध्यक्ष थी। और अन्य फैक्ट में आपके प्रथम अधिवेशन कांग्रेस का हुआ था अठारह सौ पचासी में, अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी जो कि बॉम्बे में हुआ था। सेकंड आपके अठारह सौ छियासी में हुआ था दादा भाई नौरोजी, ये कोलकाता वाला अधिवेशन इनके अध्यक्ष थे। अगला सवाल देखिए, गोवा में शुरू की गई स्वास्थ्य सखी प्रोजेक्ट का लाभ किसे मिलेगा? यहाँ पर आपके लिए प्रोटेप ये है जो जनवरी 2020 के करंट अफेयर्स हैं, प्रत्येक पारी में एक दो सवाल इन्हीं से बन रहा, सिर्फ और सिर्फ जनवरी के 2020 के। तो जनवरी के जितने भी करंट अफेयर्स सवाल बनते हैं उनको जरूर रट के जाइएगा, यहाँ से एक सवाल जरूर पूछा जा रहा है आपके। तो गोवा में शुरू की गई स्वास्थ्य सखी प्रोजेक्ट का लाभ किसे मिलेगा? इससे पहले वाले सेट में आपकी गोवा की यशस्विनी योजना के बारे में पूछा था, लोन कल वाला था या परसों वाले में कितने लाख रुपए का लोन जो ब्याज मुक्त लोन दिया जाएगा। आज पूछ लिया है स्वास्थ्य सखी, ये दोनों ही योजना साथ ही में स्टार्ट की गई थी। और ये जो स्वास्थ्य सखी प्रोजेक्ट है ये महिलाओं को लाभ मिलेगा। जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं वो क्या करेगी, गोवा में महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर की जांच हेतु ये कार्य करेगी, तो महिलाओं को लाभ मिलने वाला है स्वास्थ्य सखी योजना। ये गोवा की योजना है और यशस्विनी योजना भी गोवा की है। और इसमें जो स्वयं सहायता समूह की महिला है उनको पाँच लाख रुपए तक का इंटरेस्ट फ्री ब्याज मिलने वाला है। अगला सवाल देखिए, पंद्रह जनवरी 2020 तक आईसीसी ओडीआई किस देश की टीम टॉप पर है? कल आपके पूछा था आईसीसी के रैंक में टी ट्वेंटी में टॉप टीम, मैंने बाकी एक्स्ट्रा फैक्ट में बताया था अन्य कौन सी टीमें टॉप पर हैं ओडीआई और टेस्ट की। आज ओडीआई का पूछ लिया है। वनडे में टॉप टीम प्रथम रैंकिंग पर आईसीसी की कौन सी है, तो वो है इंग्लैंड है, सेकंड है इंडिया। टी ट्वेंटी की प्रथम ऑस्ट्रेलिया, सेकंड इंग्लैंड और थर्ड भारत है। अब देखिए टेस्ट का ध्यान में रखना है, प्रथम ऑस्ट्रेलिया है, टी ट्वेंटी और टेस्ट दोनों की प्रथम ऑस्ट्रेलिया है और टेस्ट की जो सेकंड है वो न्यूजीलैंड है, थर्ड इंडिया हो जाएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ जो प्लेयर हैं आईसीसी की रैंकिंग के अकॉर्डिंग प्लेयर का भी सवाल आ सकता है आने वाले शिफ्ट में। यहाँ से जो टीम का आ रहा है, देश का आ रहा है, तो प्लेयर का भी आपको याद में रखना है। तो आईसीसी वनडे में फर्स्ट जो बैट्समैन है रैंकिंग में वो कौन है, विराट कोहली है वनडे में, गेंदबाज हैं वनडे में ट्रेंट बोल्ट है। आईसीसी टी ट्वेंटी में प्रथम बल्लेबाज फर्स्ट रैंकिंग पर कौन है, डेविड मलन है जो कि इंग्लैंड के हैं और गेंदबाज है राशिद खान। आईसीसी टेस्ट की यहाँ पर टी ट्वेंटी का हो गया, टेस्ट में प्रथम बल्लेबाज रैंकिंग पर है स्टीव स्मिथ और सेकंड पर है विराट कोहली। गेंदबाज कौन है टेस्ट में, तो वो पैट कमिंस है। अगला सवाल देखिए, ICC woman player of the year 2019 award किसे दिया गया है? कल मैंने आपको बताया था ICC man player of the year, तो मेंस के जितने भी अवार्ड थे वो हमने कल वाले वीडियो में और आपको पीडीएफ फाइल टेलीग्राम चैनल पर भी अवेलेबल कराई थी। आज वुमन का पूछ लिया तो आईसीसी वुमन के जो भी इंपॉर्टेंट अवार्ड हैं 2019 में दिए गए हैं, तो women's cricketer of the year जो आज आपके पूछा था एलिस पेरी हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, क्रिकेट खिलाड़ी। और women's one day cricketer of the year, ODI cricketer of the year 2019 का जो आईसीसी की तरफ से अवार्ड दिया गया था वो भी एलिस पेरी को दिया गया था। तो woman cricketer of the year Ellyse Perry, one day के भी एलिस पेरी। और woman T twenty cricketer of the year का है ये दिया गया है एलिसा हेली को दिया गया है। Woman emerging cricketer of the year है वो है चनिदा सुथरिंग को ये अवार्ड दिया गया है जो एमर्जिंग प्लेयर का, ये थाईलैंड की क्रिकेट खिलाड़ी। भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा संचालित की जाती है? देखिए मौद्रिक पॉलिसी की बात करूं मैं, मॉनेटरी पॉलिसी की, तो ये RBI reserve bank of India के द्वारा ये संचालित की जाती हैं। और इसी मौद्रिक नीति में क्या है, बैंक रेट डिफाइन होती है, रेपो रेट वगैरह, रिवर्स रेपो रेट है, क्रेडिट कंट्रोल पॉलिसी वगैरह ये मौद्रिक नीति के अंतर्गत आरबीआई के द्वारा ये जारी की जाती हैं। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देते हैं? राष्ट्रपति देते हैं उपराष्ट्रपति को। यदि उपराष्ट्रपति अनुपस्थित हो, पद रिक्त हो, तब उस केस में किसे दे सकते हैं? तो ये चीफ जस्टिस को दिया जा सकता है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को। और जब चीफ जस्टिस भी नहीं हो उस केस में लोकसभा स्पीकर को राष्ट्रपति त्यागपत्र देंगे।
अगला सवाल देखिए यहाँ पर, जनवरी 2020 तक WTA tennis female singles first rank कौन है? तो ये दोस्तों आपके जो टेनिस एसोसिएशन की तरफ से रैंकिंग जारी की जाती है तो उसमें विमेन का पूछ लिया है, सिंगल में प्रथम रैंकिंग कौन से खिलाड़ी की है, तो वो है एशले बार्टी है। डब्ल्यूटीए टेनिस में फीमेल सिंगल्स में प्रथम रैंकिंग एशले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की है, सेकंड यहाँ पर सिमोना हालेप की रैंकिंग। अगला सवाल देखिए, जीएसटी किस संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया जाता है? तो ये आपकी गुड्स एवं जो सर्विस टैक्स है, ये 101वां जो संविधान संशोधन एक्ट है, एक्ट तो 101वां है, विधेयक कौन सा है, बिल है 122वां, इसमें कंफ्यूज नहीं होता है। तो जो अधिनियम बना था बिल के बाद एक्ट बनता है, तो 101वां संविधान संशोधन एक्ट है, ये जीएसटी आपका लागू हुआ था 1 जुलाई 2017 को, इंपॉर्टेंट है ये भी। और अधिनियम आप विधेयक पूछ ले तो 122वां हो जाएगा। अन्य जो इंपॉर्टेंट लेटेस्ट संविधान संशोधन एक्ट है उसकी बात करें, जहां से अक्सर सवाल आते हैं, तो आने वाले शिफ्ट में इंपॉर्टेंट हो जाएगा। 103वां जो संविधान संशोधन अधिनियम है वो 2019 में, तो सवाल पूछा जा सकता है इसमें क्या हुआ था, या फिर उल्टा पूछ ले कि 10% जो आरक्षण की व्यवस्था की गई है रोजगार में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए, वो कौन से संविधान संशोधन के तहत की गई है? तो 103वां संविधान संशोधन एक्ट 2019, जिसमें अनुच्छेद 16 में संशोधन किया गया था। और इससे पहले हुआ था 102वां 2018 में हुआ था, जिसमें सामाजिक न्याय और आधिकारिकता मंत्रालय के अधीन जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग है उसको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 में बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का अवार्ड किसे मिला है? कल भी पूछा गया था, जिसमें मैंने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए थे। आज भी इसके रिलेटेड दो सवाल पूछ लिए गए हैं, ऐसा बताया स्टूडेंट ने। एक तो ये मोशन पिक्चर कौन सी है ड्रामा के, एक तो पिक्चर का पूछा है जो कि 1917 फिल्म का नाम है, ये बेस्ट फिल्म ड्रामा में जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 जीता है। एक पूछ लिया है एक्टर कौन है, best performance in a motion picture actor drama के कौन है, तो जोकिन फोनिक्स हैं। और ड्रामा की तो 1917 हो गई। बेस्ट फिल्म म्यूजिकल और कॉमेडी की गोल्डन ग्लोब अवार्ड किसे दिया गया, तो once upon a time in Hollywood को दिया गया है। और इसी के तहत जो बेस्ट एक्टर्स का मिला है वो रेनी जेलवेगर मिला है। और पहला गोल्डन ग्लोब पुरस्कार है ये जनवरी 1944 को दिया गया था, ये यूएसए का अवार्ड है। अगला सवाल देखिए, गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 में बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का अवार्ड किस अभिनेता को, तो ये हो गया आपके जोकिन फोनिक्स को दिया गया है। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष हैं, ये भी जनवरी से सवाल पूछ लिया, जनवरी के यहाँ से तीन सवाल पूछ लिए गए हैं। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो रविंद्रनाथ महतो हैं, ये अभी जनवरी 2020 को बने हैं। चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन हैं जो कि झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से हैं। राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू। अगला सवाल देखिए, गांधी जी ने किसे दीन बंधु की उपाधि दी थी, तो यहाँ पर सी एफ एंड्रयूज हैं, चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज को ये उपाधि दी थी गांधी जी ने। एंड्रयूज को ये उपाधि प्रवासी भारतीयों के उद्धार के लिए, जो गिरमिटिया मजदूर वगैरह थे उनके उद्धार के लिए उनके द्वारा किए गए प्रयास, क्योंकि जो एंड्रयूज थे ना ये थे इंग्लैंड के, और इंग्लैंड क्या कर रहे थे भारतीय नागरिकों के साथ, उनके विरुद्ध में, ये इंग्लैंड के नागरिक होते हुए भी ब्रिटिश हुकूमत के विरोध में पीड़ित भारतीयों के साथ इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया। रेतीली मिट्टी वाली ज़मीन में होने वाली सबसे उपयुक्त फसल कौन सी है? जो रेतीली मिट्टी है, मृदा है, उसमें कौन सी फसल हो जाती है? तो उसमें उपयुक्त जो फसल रहेगी यहाँ पर गेहूं करेक्ट हो जाए। कुछ ऐसे ऑप्शन थे, तो इस मिट्टी में गेहूं हो जाता है, बाजरा, मूंगफली, ये जो ज़्यादातर मिट्टी है रेतीली, ये रेगिस्तान में पाई जाती है, राजस्थान वगैरह में। और अन्य जो इंपॉर्टेंट मिट्टी से जो उपयुक्त फसलें, उपजाऊ मिट्टी में जो कौन सी फसलें होती हैं उसकी बात करें तो जलोढ़ मिट्टी में फसलें जो होती हैं वो चावल, गेहूं, गन्ना, जूट, दालें, ये सभी जलोढ़ मिट्टी की मुख्य फसलें हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। काली मिट्टी बहुत बार यहाँ से सवाल आता है, कपास के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? काली मिट्टी है। लाल मिट्टी में गेहूँ, चावल, बाजरा, तिलहन वगैरह हो जाते हैं। और लेटराइट मिट्टी है, तो लेटराइट मिट्टी में ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें चाय, कॉफ़ी, नारियल, सुगंधित अखरोट हैं। तो चाय, कॉफ़ी, नारियल के लिए जो उपयुक्त मिट्टी कौन सी, वो लेटेराइट मृदा है। ये तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में पाई जाती हैं। एक सवाल था आपके सागवान का, जो सागवान का वृक्ष है, शीशम का है, तुन की लकड़ी है, ये फर्नीचर बनाने में काम आती है। तो ये किस प्रकार के वनों के उदाहरण है? जो सागवान है, शीशम है, इसमें कुछ इस टाइप से ऑप्शन दिए गए थे। तो पर्णपाती वन करेक्ट हो जाएगा। इसमें भी आर्द्र पर्णपाती वन है, इनके उदाहरण है ये शीशम वगैरह, सागवान। तो मुख्यतः उत्तरी पूर्वी राज्य और हिमालय के पश्चिमी घाट के पूर्वी ढलान और उड़ीसा में पाए जाते हैं। इसमें प्रमुख वृक्ष की बात करें जो पर्णपाती वन है आर्द्र, उसमें सागवान है, साल, शीशम, महुआ है, आंवला है, कुसुम, चंदन, शहतूत के वृक्ष हैं। एक सवाल आया था इससे पहले कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन या फिर ऐसे था मानसूनी वन किसे कहा जाता, तो यही वन है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। नेक्स्ट यहाँ पे सुब्रोतो कप है जो इंटरनेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट में सब जूनियर बॉयज यानी अंडर चौदह जो कैटेगरी है उसमें 2019 की विजेता टीम कौन सी है? सुब्रोतो कप अंडर 14 में विजेता टीम है मिजोरम शहीदान सेकेंडरी स्कूल। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय की मांसपेशी में किसके द्वारा लाया जाता है? तो ऑक्सीजन युक्त रक्त को हृदय की मांसपेशी में जो कोनोरी सॉरी कोरोनरी धमनी है, आर्टरी है, उसके द्वारा लाया जाता है। तो इस सवाल में थोड़ा डाउट है क्या एग्जैक्ट इसी टाइप से पूछा गया था। बाकी मैं बात करूं धमनी का क्या काम होता है, आर्टरी का, शुद्ध रक्त हृदय से बाकी जो भी अंग टिश्यू है वहां पर शुद्ध रक्त को लेके जाना। अशुद्ध रक्त वापस आता है शिरा के माध्यम से, वेन के माध्यम से अशुद्ध रक्त आता है, वो वापस फेफड़ों में जाता है, शुद्ध होता है। और वहां से शुद्ध रक्त है फेफड़ों से कहाँ पर आता है? हृदय में, और हृदय फिर धमनी के माध्यम में। तो फेफड़ों से जो हृदय में आता है, फेफड़ों से जो ऑक्सीजन युक्त रुधिर है वो पल्मोनरी शिरा का काम उल्टा है यहाँ पर। वैसे शिरा में अशुद्ध रक्त बहता है जो भी अंगों से वापस आता है फेफड़ों में जाता है, फिर हृदय में पंप होता है। तो अशुद्ध रक्त है वो शिरा में बहता है, लेकिन पल्मोनरी शिरा में शुद्ध रक्त है जो कि कहाँ से आता है? फेफड़ों से आता है। रुधिर पल्मोनरी शिरा के माध्यम से हृदय के बाएं आलिंद में लिया जाता है। अगला सवाल देखिए, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है जहां पर मौसम बनता है? तो ये इस प्रकार से था, किस वायुमंडल की कौन सी परत में मौसम वगैरह बनते हैं। तो मैंने कल भी बताया था आपको सारी परतों के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट फैक्ट, वो है ट्रोपोस्फीयर, क्षोभ मंडल जो कि वायुमंडल की सबसे निचली परत है, यहाँ पर मौसम है और अपन जो रहते हैं वो क्षोभ मंडल है।
क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और फिर बाहिर मंडल हो जाएगी आपकी। और यहाँ पर मैं फैक्ट की बात करूँ, बहुत बार पूछा जाता है ओजोन परत किस मंडल में है, तो समताप मंडल में। हवाई जहाज कौन से मंडल में उड़ते हैं, तो समताप मंडल में। रेडियो तरंगे कहाँ से परिवर्तित होती है, तो आयन मंडल में। जो संचार सैटेलाइट है कम्युनिकेशन के, वो भी आयन मंडल में है। सर्वाधिक घनत्व है, मौसम परिवर्तन है, ये सभी आपके क्षोभ मंडल में हो जाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर बात करूँ रसायन मंडल किसे कहा जाता है, मध्य मंडल को। मौसमी परिवर्तन की छत आपके क्षोभ मंडल हो जाएगी। और तो ये आपके टोटल सत्रह सवाल आज जो प्रथम पारी के मिले हैं मेरे को पच्चीस में से। इसके अतिरिक्त जो भी बचे हुए सवाल हैं सात आठ सवाल, वो यदि आपको मालूम है तो कमेंट करके जरूर बताना या फिर व्हाट्सएप कर सकते हो। और जब भी आपका एग्जाम होता है दोस्तों व्हाट्सएप जरूर कीजिए, बहुत कम कैंडिडेट सवाल व्हाट्सएप करते हैं, इसलिए थोड़ा वीडियो डिले हो जाता है। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं All शिफ्ट की वीडियो में, जहाँ पर आपको प्रथम प्लस द्वितीय प्लस तृतीय सारी शिफ्ट के क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो वो जरूर देखना। धन्यवाद।